Transpacer वी। यदि आपको केवल मीटर्ड डोज इनहेलर से इनहेल करना असुविधाजनक हो जाता है तो आपका चिकित्सक आपको एक स्पेसर उपकरण उपयोग करने की सलाह दे सकता है। ट्रांसपेसर वी आपके मीटर्ड डोज इनहेलर के लिए एक अतिरिक्त उपकरण है और इसमें एक होल्डिंग चेंबर होता है जहां एरोसोल की धुंध एकत्र होती है और कुछ समय के लिए रुकी रहती है। इसे एमडीआई से छोड़ी गई दवा से अधिकतम लाभ हासिल करने के लिए बनाया गया है, जिसे फेफड़ों में गहराई में लेना होता है और इसमें छोड़ी गई दवा के अवांछित रूप से गले और मुंह में जमा होने में कमी आने का भी लाभ मिलता है। आइए ट्रांसपेसर वी को समझने के साथ शुरू करते हैं। इसमें चार भाग होते हैं: mouthpiece, inhalation chamber, MDI holder, हटाया जा सकने वाला सिलिकॉन वाल्व। ट्रांसहेलर के माउथपीस से डस्ट कैप को हटाएं। ट्रांसहेलर को अच्छी तरह से हिलाएं। ट्रांसहेलर को ट्रांसपेसर वी के एमडीआई होल्डर में कस के बिठाएं। अपने मुंह से पूरी तरह से सांस बाहर निकालें और अपने फेफड़ों से जितना संभव हो उतनी अधिक मात्रा में हवा को बाहर फेंकें। ट्रांसपेसर वी के माउथपीस को अपने मुंह में पूरी तरह रखें और इसे अपने होठों से पूरी तरह से ढक लें और इस प्रकार एक बढ़िया सील बना लें और अपने सिर को दिखाए गए के अनुसार हल्का सा झुका लें। ट्रांसहेलर को पकड़े हुए ट्रांसपेसर वी में खुराक छोड़ने के लिए कैनिस्टर को नीचे की ओर दबाएं और उसी समय अपने मुंह से अंदर की ओर गहरी सांस लें। ट्रांसपेसर वी को अपने मुंह से निकाल लें और अपनी सांस को 10 सेकंड तक या जितनी देर तक सुविधाजनक ढंग से रोक सकते हो रोकें। अपनी नाक के माध्यम से धीमे से सांस बाहर छोड़ें। यदि अतिरिक्त खुराकों की आवश्यकता हो तो चरण दोहराएं। इनहेलेशन पूरा करने के बाद पानी से अपना मुंह खंगाल लें, लेकिन इसे निगलें नहीं। ट्रांसहेलर को बाहर निकालें और इस पर डस्ट कैप को वापस लगा दें। ट्रांसहेलर को कंटेनर के अंदर रखें। ट्रांसपेसर वी को कंटेनर के अंदर रखें।
यदि आपको अधिक खांसते या खरखराते समय असुविधाजनक महसूस होता है तो आप वाल्व को उपयोग के पहले हटा सकते हैं। अपने चिकित्सक से इसके बारे में सलाह लें।